आज हम उपसर्ग सीखेंगे। उपसर्ग का मतलब है कि जो किसी शब्द के पहले जुड़कर उसका पूरा ही अर्थ बदल देता है, उसे हम उपसर्ग कहते हैं। तो हम उपसर्ग की परिभाषा पढ़ेंगे। जो शब्दांश किसी शब्द से पहले जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन लाते हैं, उन्हें उपसर्ग कहते हैं। यानी जो उसका क्या है, पूरा अर्थ ही बदल देता है उस शब्द का, वो उपसर्ग कहलाता है। उपसर्ग शब्द उप प्लस सर्ग इन दो शब्दों के मेल से बना है, जिसमें जो सर्ग शब्द दिया गया है, उप के आगे जो सर्ग शब्द है वो मूल शब्द है, जिसका अर्थ क्या होता है, जोड़ना या निर्माण करना, यानी वो एक नए शब्द का निर्माण करते हैं। जैसे सुपुत्र, तो ये क्या हो गया, सु प्लस पुत्र। अपमान का क्या हो जाएगा, अप प्लस मान। तो यहाँ जो ये जो हमने जो लगाए हैं सुपुत्र में जो ये सु और अपमान में जो ये अप लगा हुआ है, वो शब्द क्या है, हमारे उपसर्ग है। इससे हमें क्या पता चल रहा है, अच्छा और बुरा का पता चल रहा है, क्योंकि पुत्र तो सिर्फ पुत्र ही पता चल रहा है, आगे सुपुत्र लगते ही क्या हो गया कि वो एक बहुत अच्छा पुत्र है। अपमान, अगर अप नहीं लगाए तो वो सिर्फ मान रहेगा, और अपमान लगाते ही क्या हो गया, यानी हम किसी का अपमान कर रहे हैं, उसकी बेइज्जती कर रहे हैं, तो इसका अर्थ पूरी तरह से परिवर्तित हो गया। तो इन्हें हम क्या कहेंगे, उपसर्ग। उपसर्गों के अर्थ बताते हुए उनसे बनने वाले कुछ शब्द भी हम नीचे देखेंगे। जैसे देखिए, मैंने यहाँ सारणी बना रखी है, यहाँ लिख रखे हैं उपसर्ग, ये है उनके अर्थ, यानी जो उपसर्ग दिए हुए हैं उनके अर्थ यहाँ लिखे हुए हैं। फिर उनसे जो शब्द बनते हैं उनके नाम यहाँ लिखे हुए हैं। अति, ये उपसर्ग है तो इसका अर्थ क्या हो जाता है, अधिक, ऊपर। अति का मतलब कोई चीज बहुत ज्यादा हो जाना। इससे बनने वाले शब्द है अत्यंत, अत्यधिक, अत्याचार, अतिक्रमण, ये सभी है क्या है, उपसर्ग से बनने वाले शब्द हैं। अगला है ए, इसका अर्थ है नहीं। ए का अर्थ होता है नहीं, और इससे बनने वाले शब्द कौन से हैं, अबोध, अतः, अमल, असंभव, अमिट। जब हम कहते हैं ना ये काम तो असंभव है, यानी वो काम नहीं हो सकता है, तो ए का अर्थ यहाँ है नहीं। आगे है अन, तो अन का भी अर्थ क्या होता है, नहीं। जैसे कि अनपढ़, अन को हटा देंगे तो सिर्फ पढ़ है, और लेकिन पढ़ के आगे हम अनपढ़ लगा देंगे, यानी वो व्यक्ति पढ़ा लिखा नहीं है, तो वो बन गया अनपढ़। अनमोल, अनजान, अनमोल यानी कीमती, अनजान जिसे हम नहीं जानते हैं। फिर आगे है अधि उपसर्ग, इसका अर्थ क्या होता है, ऊपर या श्रेष्ठ, जो अच्छा हो, श्रेष्ठ व्यक्ति हो।
अब देखिए इससे बनने वाले शब्द कौन से हैं? अधिकार और अधिपति, ये इससे बनने वाले, अधि से बनने वाले उपसर्ग के शब्द हैं। फिर आगे उपसर्ग है आ, इसका अर्थ होगा तक, सीमा और कमी या विपरीत। और इससे बनने वाले शब्द कौन से हैं? आजन्म, आगमन, आमरण, आदान, आजीवन, आक्रमण, ये सब इनसे बनने वाले शब्द हैं। ऐसे ही अगला उपसर्ग है परा, जिसका अर्थ क्या होगा? उल्टा या अनादर, यानी हम किसी का अपमान कर रहे हैं, ये इसका अर्थ हो जाएगा। उल्टा यानी वो किसी शब्द का विपरीत बताता हो, जैसे विलोम शब्द में यहाँ देख लिए पराजय, तो ये क्या है? विजय का विपरीत बता रहा है, उल्टा से बता रहा है पराजय। विजय का पराजय यानी कि पराजय यानी हारना। पराक्रम, शूरवीर, पराभाव, तो ये सब क्या है? परा के उपसर्ग से बनने वाले शब्द हैं। अब है अगला सु। सु उपसर्ग से बनने वाले शब्द हम देखेंगे। पहले इसका अर्थ जान लेते हैं। इसका अर्थ है सुखी, अच्छा, भाव, सुंदर, सहज। जैसे हमने आगे सु से बनने वाला सुपुत्र बनाया था, यानी कि वो पुत्र तो है लेकिन सुपुत्र यानी एक बहुत ही अच्छा पुत्र है। तो सु का अर्थ हो गया सुखी, अच्छा, भाव, सुंदर, सहज। अब इससे बनने वाले शब्द कौन से हैं? सुकर्म, सुगंध, सुकंठ, सुलभ, सुयश, सुगम। ये सब सु से बनने वाले उपसर्ग शब्द हैं। आगे है सु के बाद है अध। इसका अर्थ है आधे के अर्थ में, यानी किसी भी चीज का जो आधा अर्थ बताता हो। देखिए अध पका, पका तो यानी कि कोई चीज पकी हुई है, लेकिन उसके आगे अगर हम अध लगा देंगे तो इसका क्या हो गया? अध पका, यानी कि हम कहेंगे कि कोई सब्जी अध पकी है, यानी कि इसका अर्थ ये हो गया कि वो चीज अच्छे से पकी हुई नहीं है। तो इसका अर्थ किस में आएगा? आधे के अर्थ में। अधभना, अद्भुत, अद्भुत तो क्या हो गया? इसका अर्थ क्या हो जाएगा? आधे के अर्थ में। तो ये अध से बनने वाले उपसर्ग शब्द हैं। फिर आगे है भर से बनने वाले शब्द, तो इसका अर्थ है पूरा या ठीक, जैसे भरपूर यानी कि पूरी भरी हुई है, भरसक यानी हमने बहुत ही ज्यादा प्रयास किया है। अब है उप, इसका अर्थ है छोटा या निकटता, तो इससे बनने वाले शब्द है उपवन, उपकार, उपनाम। तो ये सारे शब्द क्या है? उपसर्ग थे। मैंने इनके अर्थ भी बताए हैं और इनसे बनने वाले शब्द भी बताए हैं। आप इन्हें अपनी कॉपी में लिखेंगे और उपसर्ग की परिभाषा भी याद करेंगे।